नमस्कार, lead India Publishers Association की इस खास series media kanoon में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। जैसे कि हमने पिछले series में आपको बताया कि हम मीडिया कानूनों की बात कर रहे हैं और जो इम्पोर्टेंट कानून है मीडिया के वो हमने एक एक करके बताए हैं। इस वीडियो में आज हम आपको बताने जा रहे हैं राजद्रोह कानून के बारे में। राजद्रोह कानून क्या है और ये कब कब विवादों में रहा, इसके बारे में हम जानेंगे। राजद्रोह को भारतीय दंड संहिता यानी IPC की धारा 124 ए के तहत परिभाषित किया गया है। इसके तहत अगर कोई व्यक्ति सरकार विरोधी सामग्री लिखता या बोलता है या ऐसी सामग्री का समर्थन करता है या राष्ट्रीय चिन्हों का अपमान करने के साथ-साथ संविधान को नीचा दिखाने की कोशिश करता है तो उसके खिलाफ IPC की इस धारा के तहत राजद्रोह का मुकदमा कायम होता है। इस कानून के तहत दोषी पाए जाने पर अधिकतम उम्र कैद की सजा का प्रावधान है। इस कानून को अंग्रेजों ने लागू किया था। मजे की बात तो ये है कि भारत में इस कानून की नींव रखने वाले ब्रिटेन ने भी 2009 में अपने यहाँ राजद्रोह के कानून को खत्म कर दिया, लेकिन भारत में ये कानून आज भी लागू है। कुछ लोग चाहते हैं इस कानून को खत्म कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि संविधान की धारा उन्नीस एक ए की वजह से अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर कुछ प्रतिबंध लगे हुए हैं। ऐसे में धारा 124 की जरूरत ही नहीं है। उनका यहाँ, उनका कहना है कि शांति व्यवस्था बिगाड़ने, धार्मिक उन्माद फैलाने और सामाजिक द्वेष पैदा करने जैसे अपराधों के लिए IPC में पहले से ही अलग-अलग धाराओं के तहत सजा के प्रावधान हैं। इसीलिए अंग्रेजों के जमाने से चले आ रहे इस कानून को खत्म कर देना चाहिए। लेकिन अभी तो ये कानून लागू है और आज भी इसके अंतर्गत केस दर्ज होते हैं। IPC की धारा 124 ए का ब्रिटिश राज में काफी दुरुपयोग हुआ और आज भी होता है। अगर आप राजद्रोह कानून को जानना चाहते हैं तो कुछ फेमस मुकदमों के बारे में आपको जरूर जानना चाहिए, क्योंकि कानून अंग्रेजों ने बनाया था और शुरुआत भी वहीं से करें तो ज़्यादा अच्छा है। इसमें प्रमुख नाम हम जो लेंगे वो bal gangadhar tilak और mahatma gandhi का रहा। इनकी कहानी इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये दोनों ही जाने माने patrakaar थे और अपने लेखों से क्रांति की ज्वाला को तेज करने का काम कर रहे थे। पहले बात हम करते हैं तिलक की। bal gangadhar tilak राष्ट्रवादी शिक्षक, समाज सुधारक, वकील और स्वतंत्रता सेनानी थे। ब्रिटिश अधिकारी उन्हें भारतीय अशांति के पिता कहते थे। bal gangadhar tilak पर तीन बार अठारह सौ सत्तानवे, 1908 और 1916 में राजद्रोह के मुकदमे चलाए गए। उन पर भारत में ब्रिटिश सरकार की अवमानना करने के आरोप लगे थे।
ये आरोप उन पर उनके भाषणों और आर्टिकल के आधार पर तय किए गए थे। दूसरा नाम है mahatma gandhi का। mahatma gandhi पर साल 1922 में यंग इंडिया में राजनीतिक रूप से संवेदनशील आर्टिकल लिखने के लिए राजद्रोह का मुकदमा चलाया गया। उन पर आरोप लगा कि उनके आर्टिकल्स ब्रिटिश सरकार के खिलाफ असंतोष पैदा करने वाले थे। उन्हें छह साल jail की सजा भी सुनाई गई। तीसरा फेमस केस आज़ादी के बाद का है, जिस पर supreme court ने एक अहम टिप्पणी की थी। आज़ाद भारत में राजद्रोह का पहला famous case forward communist party के सदस्य केदारनाथ सिंह पर चलाया गया। ये मुकदमा उन पर 26 मई उन्नीस को बिहार के बेगूसराय में राज्य की कांग्रेस सरकार के खिलाफ दिए गए एक भाषण के आरोप में चलाया गया। ये केस इतना महत्वपूर्ण इसलिए बन गया क्योंकि इस मामले में supreme court ने उन्नीस सौ बासठ की ये बात है, एक विशेष टिप्पणी की थी। कोर्ट ने कहा था, किसी नागरिक को सरकार की आलोचना करने और उसके खिलाफ बोलने का पूरा हक है, जब तक कि वह हिंसा को बढ़ावा नहीं दे रहा हो। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि केवल नारा लगाने से हिंसा को बढ़ावा नहीं मिलता। अब आगे बात करते हैं बलवंत सिंह केस की। पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या वाले दिन यानी 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को चंडीगढ़ में बलवंत सिंह नाम के एक शख्स ने अपने एक साथी के साथ मिलकर खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। इस मामले में इन दोनों पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया गया। हालाँकि supreme court ने इन दोनों लोगों को राजद्रोह के तहत सजा देने से इनकार कर दिया था, क्योंकि उन्नीस सौ बासठ में कोर्ट ने टिप्पणी की थी कि नारा लगाने से केवल हिंसा को बढ़ावा नहीं मिलता। इसी बुनियाद पर इन दोनों को छोड़ दिया गया। अगला केस है aseem trivedi का। aseem trivedi एक कार्टूनिस्ट थे। साल 2012 में aseem trivedi को संविधान का मजाक उड़ाने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। इस मामले में त्रिवेदी के खिलाफ राजद्रोह सहित और भी आरोप लगाए गए, लेकिन इस मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट ने अभिव्यक्ति की आज़ादी को महत्व देते हुए पुलिस को ताकीद किया। कोर्ट ने कहा, आप गंभीरता से बिना सोचे लोगों को कैसे गिरफ्तार कर सकते हैं? आपने एक कार्टूनिस्ट को गिरफ्तार किया है और उसकी अभिव्यक्ति की आज़ादी का हनन किया है। अगला नाम जो मैं लूँगी उस पर आपको यकीन नहीं होगा, वो मोदी सरकार की एक पावरफुल मंत्री रह चुके हैं। ये नाम है arun jaitley का। वित्त मंत्री रहे arun jaitley के खिलाफ साल 2015 में उत्तर प्रदेश की एक अदालत ने राजद्रोह के आरोप में मुकदमा किया था। ये मामला उन पर national judicial commission act NJAC को रद्द करने पर supreme court के फैसले की आलोचना करने पर चला था। महोबा के सिविल जज अंकित गोयल ने इस मामले में स्वतः संज्ञान लिया, यानी कि सुओ मोटो लेते हुए जेटली के खिलाफ राजद्रोह के आरोप तय कर दिए। हालाँकि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस केस को रद्द कर दिया था। तो ये थे राजद्रोह के कुछ फेमस मुकदमे। जब भी राजद्रोह की बात होगी तब तब mahatma gandhi के शब्द याद आएँगे। राजद्रोह को लेकर mahatma gandhi ने कहा था, कानून के जरिए लगाव को पैदा या नियमित नहीं किया जा सकता। अगर किसी का सिस्टम या किसी व्यक्ति से लगाव नहीं है तो वह अपना असंतोष जताने के लिए पूरी तरह आज़ाद होना चाहिए, जब तक कि वह हिंसा का कारण ना बने। सरकारों को गांधी जी की इस बात को याद रखना चाहिए। तो ये तो IPC की धारा 124 ए के बारे में थी कहानी, जो हमने राजद्रोह के बारे में बताई। अगले एपिसोड में हम आपको पीआरबी एक्ट के बारे में बताएँगे और साथ ही बताएँगे कि उसमें किस किस धाराओं का उल्लेख किया गया है जिसके अंतर्गत मीडिया आता है। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा लंबा लगा हो तो थोड़ा धैर्य से देख लीजिएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।